भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश किसान मोर्चा के महामंत्री आनंदराव राउत इन्होंने महाविकास आघाड़ी सरकार को भ्रष्ट सरकार बताया। गलत राज्य सरकार आने से किसान पूरी तरह से कंगाल हो रही है, लेकिन अफसोस कि इस ओर महाविकास आघाडी सरकार का कतई ध्यान नहीं है। ऐसा आरोप आयोजित पत्र परिषद में आनंदराव राउत इन्होंने लगाया है। इस मौके पर प्रदेश किसान मोर्चा के किसान और कार्यकर्ता बड़ी संख्या में मौजूद थे।
महाविकास आघाड़ी सरकार ने किसानों को कोई भी मदद नहीं की थी। मूसलाधार बारिश हो या आंधी तूफान, हर घटना में किसानों का ही नुकसान हुआ है। एक छोटी सी मदद करके महाविकास आघाड़ी सरकार ने किसानों के जख्मों पर मरहम लगाने की बजाय नमक रगड़ दिया है। सरकार में आने से पहले महाविकास आघाड़ी ने किसानों को 25,000 और 50,000 हेक्टेयर मदद देने के लिए आंदोलन किया था, लेकिन जैसे ही सरकार में आए सब बातें भूल गए हैं। किसानों को हाशिए पे छोड़ने वाले ये महाविकास आघाड़ी सरकार भूमाफियाओं की सरकार है, ऐसा आरोप पत्र परिषद के दौरान प्रदेश किसान मोर्चा के भाजपा महामंत्री आनंदराव राउत इन्होंने लगाया है। बाइट आनंदराव राउत। सरकार चाहे कोई भी हो, कोई भी किसानों को आने वाली समस्या का निपटारा नहीं करता। जब भारत यह कृषि प्रधान देश है, ऐसा हम सब कहते हैं, कहीं भारत यह कृषि प्रधान देश है, ये बात इतिहास में जमा हो सकती है। सभी पार्टी के नेताओं ने किसानों पर राजनीति की है और अब अपने संगठन को सिर्फ मजबूत करने का काम किया है।
हे महाविकास आघाडी जरी नाव असलं तरी महाभकास वसुली सरकार, धोकेबाज सरकार या सरकारचं नाव आहे. कारण त्यांच्या सरकारच्या मुखियांनी वारंवार सांगितलं आहे की आम्ही जर सत्तेमध्ये जर आलो तर आम्ही शेतकऱ्यांना 50,000 रुपये हेक्टरी मदत जाहीर करू. जे लोकांना ज्यांनी कर्जाच्या बाबतीतला विषय होता की 50,000 रुपये रेग्युलर शेतकऱ्यांना आम्ही त्यांच्या खात्यावरती जमा करू आणि 2 लाखाच्या वर ज्यांचं कर्ज असेल तर वन टाईम सेटलमेंट करून आम्ही 2 लाख रुपये जर भरले तर उर्वरित कर्ज त्यांचं माफ करू. हे तिन्ही आश्वासन त्यांचे फोल ठरलेले आहे. केवळ बोलाचा भात आणि बोलाचीच कढी एवढंच फक्त ठाकरे सरकारकडनं अभिप्रेत आहे. एवढंच नाही तर हे जे नुकसान या महाराष्ट्रामध्ये अतिवृष्टीने झालं, जेव्हा फडणवीस सरकार ज्यावेळेला सत्तेमध्ये होतं त्यावेळी NDRFच्या 3 पट निकषांनी मदत ही आम्ही शेतकऱ्यांना दिली होती, पण यावेळेला 10,000 रुपये हेक्टरी एवढी तोकडी मदत शेतकऱ्यांना जाहीर केली.
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ संजय मीरे, BCN news Nagpur.